नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। आज नवरात्रि का दूसरा दिन है। माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा नवरात्रि के दूसरे दिन की जाती है। माता ब्रह्मचारिणी माँ दुर्गा की नौ शक्तियों में से दूसरी शक्ति है। माता ज्योतिर्मय स्वरूप है। कहा जाता है माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना से सभी काम पूर्ण होते हैं। माता के आशीर्वाद से तप, त्याग, सदाचार, संयम, वैराग्य इन गुणों में वृद्धि होती है। चलिए आज हम गर्भ ध्यान और गर्भ संवाद में अपने गर्भस्थ शिशु को देवी ब्रह्मचारिणी का ध्यान करवाते हैं। माता की उपासना प्रार्थना हम करेंगे। माता ब्रह्मचारिणी हमारे शिशु पर आशीष और कृपा सदा बनाए रखे। शुरू करते हैं गर्भ ध्यान और गर्भ संवाद। सबसे पहले आपको प्रसन्न मन से शांत चित्त होकर एकांत में बैठना है। आपको यदि आसन पर सुखासन में बैठना पॉसिबल नहीं है, डिफ़िकल्ट हो रहा है, तो आप चेयर पर बैठकर भी यह ध्यान कर सकती है। वर्टिब्रल कॉलम सीधा रखना है, आंखें बंद करनी है, दोनों हाथ पेट पर रखने हैं। अपने दोनों हाथों से शिशु का अनुभव आपको करना है। बड़े प्यार से शिशु को सहलाना है। अभी मैं जो कह रही हूँ वह आपको आपके माध्यम से शिशु को भी सुनाना है। है मेरे प्यारे शिशु, आओ हम माँ दुर्गा के दूसरे स्वरूप माँ ब्रह्मचारिणी का ध्यान करते हैं। ब्रह्मचारिणी का अर्थ है तप का आचरण करने वाली। माता ब्रह्मचारिणी का स्वरूप ज्योतिर्मय और भव्य दिव्य है। है मेरे शिशु, तुम अंतर्चक्षु से माँ ब्रह्मचारिणी को देख रहे हो। माता के दाएं हाथ में जप की माला है। यह जप की माला माँ निरंतर शिव जी के ध्यान में लीन है, इसका प्रतीक है। और माता ने बाएं हाथ में कमंडल धारण किया हुआ है। यह कमंडल प्रत्यक्ष शिव जी से मिला ज्ञान धारण करके संसार में ज्ञान और बुद्धि को प्रदान करने की निशानी है। है मेरे लाडले, माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना से तप, त्याग, सदाचार, वैराग्य और संयम की वृद्धि होती है। माँ के मुखमंडल पर सूर्य का तेज विराजमान है। माता की आंखों से प्यार छलक रहा है। है मेरे बालक, मैं तुम्हें माता ब्रह्मचारिणी की एक पौराणिक कथा सुनाने जा रही हूँ। तुम्हें इसे ध्यान से सुनना है।
ताकि तुम माता के ब्रह्मचारिणी स्वरूप को जान सको। कहा जाता है माँ ब्रह्मचारिणी ने पूर्व जन्म में हिमालय के घर पुत्री रूप में जन्म लिया था। तब नारद जी के उपदेश से शिव जी को पति स्वरूप में पाने के लिए माता ने घोर तपस्या की थी। हजार वर्ष तक केवल फलाहार करके तीन हजार वर्ष टूटे बिल्वपत्र को खाकर उन्हें कई दिनों तक उन्होंने उपवास रखे थे। माता ने धूप में तथा भारी वर्षा में खुले आकाश के नीचे शिव जी की आराधना की। निर्जल निराहार रहकर उन्होंने घोर तपस्या की। अभूतपूर्व तपस्या को देखकर सभी देवगण ऋषिगण माँ ब्रह्मचारिणी की प्रशंसा करने लगे और उनसे कहने लगे, हे देवी, आज तक इतनी कठोर तपस्या किसी ने नहीं की। इसके फलस्वरूप आपकी मनोकामना, आपकी जो भी इच्छा है वह पूर्ण होगी। और वही कठोर तप से माता ने भगवान भोलेनाथ को पति रूप में प्राप्त किया। माता के इस कथा का सार यही है, कठिन संघर्ष की स्थिति में भी मन को विचलित ना होने देना, दृढ़ निश्चय से अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना है। है मेरे प्यारे, तुम्हें भी अपने जीवन में शिक्षण काल में माता ब्रह्मचारिणी से प्रेरणा लेनी है। जब तुम बड़े हो जाओगे तब अपनी युवावस्था में अनेक भटकावों से तुम्हें खुद को दूर रखना है और पूरी तरह से अपने लक्ष्य पर एकाग्र होना है। तब जाकर तुम्हें तुम्हारे लक्ष्य को प्राप्त करने की शक्ति मिलेगी। हे मेरे बालक, तुम्हें यश के शिखर पर पहुंचना है, फिर भी सादगी से अपने जीवन को जीना है। माता ब्रह्मचारिणी हमें एकाग्रचित्त होकर अपने परम लक्ष्य को प्राप्त करने की प्रेरणा देती है, आशीर्वाद देती है। है मेरे नन्हे, चलो माता से प्रार्थना करें, माता को वंदन करें, माता से एकाग्रता का, संयम का दिव्य आशीष प्राप्त करें। या देवी सर्वभूतेषु मा ब्रह्मचारी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। कुछ क्षण इसी प्रसन्नता के भाव में रहना है। शांत लग रहा है, प्रसन्न लग रहा है। धीरे धीरे पूर्वावस्था में आना है, आंखें खोलनी है। जय माता दी। इस तरह से इस गर्भ संवाद को रात को फिर से दोहराना है। तो कल फिर मिलते हैं नवरात्रि के तीसरे दिन के गर्भ ध्यान और गर्भ संवाद के साथ। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें pregnancy का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। जय माता दी।